जिस तरीके से आज मार्केट ने रिकॉर्ड बनाया है, उसी तरीके से देखा जाए तो पहले दिन के सब्सक्रिप्शन फिगर में रिटेलर्स ने आपको पहले दिन ही पूरी तरीके से ओवर सब्सक्राइब करके भी ज़्यादा एप्लीकेशन लगाते हुए देखने को मिल चुके हैं। और क्यूआईबी और एचएनआई क्या कर रहे हैं और किस तरीके की इन दोनों के द्वारा आज की डेट में पॉजिटिविटी दिखाते हुए देखने को मिली है। और लेकिन इसके बावजूद भी थोड़ी सी ग्रे मार्केट प्रीमियम प्रेशर देखने को मिला है, उसके पीछे की वजह क्या है और फाइनल डिसीजन कब आपको लेनी चाहिए और क्या मेरी स्ट्रेटजी है, इन सभी पॉइंट्स के रिलेटेड पहले दिन के सब्सक्रिप्शन डाटा को देखेंगे हम लोग Dharmaj crop limited IPO के रिलेटेड। सो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना पाए। सो इसी तरीके के regular IPO, grey market premium और सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑल वाले को सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जब भी इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूँ आपसे नोटिफिकेशन मिस ना हो। वैसे जो नए फैमिली मेंबर्स जुड़ रहे हैं उनको मैं बताते चलूँ कि dharmaj crop guard IPO के बारे में यदि हम लोग डिस्कस करें तो ये IPO आपको ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर से ओपन हुई है और थर्टीन ऑफ नवंबर इसकी क्लोजिंग डेट होने वाली है। यानी कि इस IPO में अभी भी आपके पास दो दिन बचा हुआ है अप्लाई करने के लिए, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर और थर्टीन ऑफ नवंबर, इन दो डेट को इस IPO में अप्लाई कर सकते हैं। वैसे आपको अप्लाई करते समय कट अप प्राइस जो टू हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ रखी गई है उसी कट अप प्राइस पर ही अप्लाई करनी होगी, क्योंकि टू हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ पर ही आपको अलॉटमेंट मिलने के चांस और पॉसिबिलिटी बनेगी। यदि यहाँ पे आप अपने अलॉटमेंट चांस को बढ़ाना चाहते हैं और मैक्सिमाइज अलॉटमेंट चांस को करना चाहते हैं तो प्रत्येक फैमिली मेम्बर्स के डीमैट अकाउंट से एक एक लॉट अप्लाई कीजिए ताकि आपकी अलॉटमेंट चांस बढ़ सके और आने वाले जो इस IPO में और अच्छे IPO में भी अप्लाई करने के लिए आप अपने प्रत्येक फैमिली मेम्बर्स के डीमैट अकाउंट से अप्लाई कर सकते हैं ताकि अलॉटमेंट चांस आपकी बढ़ सके। वैसे इसके प्रत्येक फैमिली मेम्बर्स के डीमैट अकाउंट से अलॉटमेंट लगाने के पीछे की वजह क्या है, तो क्योंकि यहाँ पे जो अलॉटमेंट चांस मिलने की पॉसिबिलिटी और चांस है वो दो सौ इक्यावन करोड़ की टोटल इशू साइज है। इस दो सौ इक्यावन करोड़ में फिफ्टी परसेंट की बात करें तो क्यूआईबी के लिए और थर्टी फाइव परसेंट रिटेलर्स के लिए और fifteen percent H N I category के लिए रिजर्व रखा गया है। पूरी पोर्शन की बात करें तो थर्टी फाइव परसेंट रिटेलर्स के लिए रिजर्व रखा गया है। उसके बावजूद भी जो इशू साइज है उसके according number of application, number of times इस IPO में ज़्यादातर अप्लीकेशन आते हुए देखने को मिलेगा, जिसके कारण से देखा जाए तो इस IPO में अलॉटमेंट उन्हें ही मिलते हुए देखने को मिलेंगे जो प्रत्येक फैमिली मेम्बर्स के डीमैट अकाउंट से या मैक्सिमम फैमिली मेम्बर्स या फ्रेंड्स के डीमैट अकाउंट से अप्लाई करते हैं या जिनके लक साथ देख देंगे उन्हें इस IPO में अलॉटमेंट मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी बनी रहेगी। वैसे देखा जाए तो इसकी लिस्टिंग आपको B S E N S E दोनों जगह पर होते हुए देखने को मिलेगी और अप्लाई करते समय सिक्सटी इक्विटी ऑफ शेयर इस IPO में सेलेक्ट करनी है। जैसे आज के डेट में हम लोग बात करें निफ्टी फिफ्टी के रिलेटेड, तो आज हमारी मार्केट ने किस तरीके से परफॉर्मेंस करके दिखाई है। तो मार्केट की परफॉर्मेंस की बात करें तो मार्केट ऑल टाइम हाई को ब्रेक करती हुई आज के डेट में देखने को मिली है। वैसे देखा जाए तो अठारह हज़ार पाँच सौ।
बासठ पे आज के डेट में मार्केट क्लोज होते हुए देखने को मिली है। ओवरऑल देखा जाए तो zero point two seven percent की तेज़ी के साथ मार्केट क्लोज होते हुए देखने को मिला है। ओवरऑल पूरे दिन तक की बात करें तो पूरे दिन यहाँ पे एक ही रेंज बाउंड में यानी कि ऊपर ही जाते हुए देखने को मिला था। थोड़ी सी लास्ट आवर में प्रॉफिट बुकिंग मार्केट में होते हुए देखने को मिला है। नहीं तो ओवरऑल देखा जाए तो निफ्टी एक अच्छी खासी कारोबार करती हुई देखने को मिली है। और ये जो निफ्टी में आज के डेट में तेज़ी देखने को मिली है, उस तेज़ी के पीछे की मेन वजह की बात करें तो रिलायंस इंडस्ट्री जो कि निफ्टी में काफ़ी ज़्यादा वेटेज उस कंपनी की है, इस कारण से ही निफ्टी में आज के डेट में तेज़ी देखने को मिला है। ओवरऑल स्टॉक स्पेसिफिक अपडेट की बात करें तो कई सारे स्टॉक में आपको mid cap small cap company में तेज़ी देखने को मिला है। तो यदि आप इस तरीके के मार्केट में स्टॉक स्पेसिफिक भी कारोबार और इन्वेस्टमेंट करते हैं शॉर्ट टर्म में तो अच्छे वेल्थ जनरेट कर सकते हैं। ओवरऑल मार्केट की बात करें तो मार्केट ने अच्छी परफॉर्मेंस करती हुई दिखाई दे रही है और आने वाले समय में अठारह हज़ार के ऊपर जितने दिन मार्केट रहेगी उतने दिन आपको IPO मार्केट में भी हलचल और तेज़ी इसी तरीके से देखने को मिलेगी। पहले दिन के समाप्ति के बाद बात करें हम लोग तो पहले दिन के समाप्ति के बाद जो नंबर ऑफ एप्लीकेशन इस IPO में आते हुए देखने को मिला है उसको यदि हम लोग एनालाइज करते हैं तो 0.35 टाइम्स IPO QIB के द्वारा सब्सक्राइब किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छे सब्सक्रिप्शन फिगर आप कर सकते हैं। वहीं HNI कैटेगरी की बात करें तो 1.80 टाइम्स IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला है। इन दोनों कैटेगरी को हम लोग मिला दिया जाए तो अच्छे रिस्पॉन्स आपको भी यहाँ पे देखा जाए तो QIB के द्वारा भी और HNI के द्वारा भी देखने को मिला है। और HNI में भी दो जो पार्ट जो देखने को मिल रही है उस पार्ट की बात करें तो कि स्मॉल HNI कैटेगरी में आपको रिटेलर्स पार्टिसिपेट जनरली करते हुए देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे भी जो रिटेलर्स है वो पार्टिसिपेट अच्छे खासे पार्टिसिपेशन अपने दिखा रहे हैं। इसी कारण से लगभग अढ़ाई गुना IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिल रही है स्मॉल HNI कैटेगरी में। और बिग HNI कैटेगरी की बात करें तो लगभग डेढ़ गुना IPO सब्सक्राइब हो चुका है। इसी कारण से टोटल HNI कैटेगरी की जो सब्सक्रिप्शन फिगर है वो आपको ये वन पॉइंट एट जीरो देखने को मिल रही है। वहीं यदि हम लोग बात करते हैं रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर कैटेगरी तो रिटेलर्स भी काफ़ी अच्छे इस IPO में नंबर ऑफ एप्लीकेशन लगाते हुए देखने को मिलते हैं। रिटेलर्स की बात करें तो रिटेलर्स इस IPO में जो एप्लीकेशन लगाए हैं उसको यदि हम लोग देखते हैं तो 2.60 टाइम्स IPO सब्सक्राइब हो चुका है। और देखा जाए तो जो IPO में रिटेलर्स इंडिविजुअल इन्वेस्टर कैटेगरी की बात करें तो इस IPO में मैक्सिमम डीमेट अकाउंट से अप्लाई करते हैं तो ही जाकर आपको अलॉटमेंट मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी रहेगी। यदि बात करें हम लोग एम्प्लॉयज़ कैटेगरी की बात करें तो 1.77 टाइम्स IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला है। टोटल ओवरऑल जो सब्सक्रिप्शन फिगर है उसको यदि हम लोग देखते हैं तो ये IPO 1.79 टाइम्स IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिल चुकी है। ओवरऑल देखा जाए तो इस तरीके की कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो शॉर्ट टर्म में भी अच्छे गेन मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग भी देखने को मिल रही है। और स्मॉल कैप कंपनी में यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो थ्री मंथ से लेकर वन ईयर के टाइम फ्रेम में एक अच्छे रिटर्न्स की यहाँ पे वेल्थ जनरेट होते हुए देखने को मिल सकती है। लेकिन पहले दिन की सब्सक्रिप्शन फिगर की बात करें इशू साइज के अकॉर्डिंग तो आपको थोड़ी सी और इस IPO में नंबर ऑफ एप्लीकेशन आनी चाहिए थी, लेकिन फाइनल डिसीजन के लिए कल की सब्सक्रिप्शन फिगर को आपको देखकर ही तीसरे दिन अप्लाई करने की प्लानिंग करनी चाहिए। वैसे भी मैं आप सभी को इस IPO में अप्लाई करने वाला हूँ, इतना तो श्योर है, लेकिन पूरी तरीके से फाइनल डिसीजन और पूरी तरीके से मैं कितने और कहाँ से कैसे अप्लाई करने वाला हूँ उसके रिलेटेड कल वाले वीडियो में फाइव टू सिक्स पी के बीच में हम लोग बात करेंगे। सो जुड़िएगा ताकि आप लोग को अपडेट मिल पाए इसी तरीके से। और वैसे हम लोग बात करें कैटेगरी के लिए कितनी इक्विटी ऑफ शेयर ऑफर किया गया है, तो क्यू आई बी की बात करें तो क्यू आई बी के लिए बाईस लाख तैंतालीस हज़ार इक्विटी ऑफ शेयर ऑफर किया गया तिरपन करोड़ की वर्थ की। और यहाँ पर देखा जाए तो एच एन आई कैटेगरी की बात करें तो सत्रह लाख चौदह हज़ार इक्विटी ऑफ शेयर ऑफर किया गया चालीस करोड़ की वर्थ की। वहीं रिटेलर्स की बात करें तो लगभग चौरानवे करोड़ की वर्थ की शेयर ऑफर की गई है कितने, तो यहाँ पे देखा जाए तो लगभग उनचालीस लाख इक्विटी ऑफ शेयर ऑफर किया गया है। तो ओवरऑल यदि हम लोग बात करते हैं तो टोटल इक्विटी ऑफ शेयर जो ऑफर की गई है एंकर इन्वेस्टर को छोड़ दिया जाए तो एक एक सौ नवासी करोड़ की यहाँ पे शेयर ऑफर की गई है। अस्सी यहाँ पे देखा जाए तो अस्सी लाख बारह हज़ार अस्सी लाख आप लोगों को बारह हज़ार नौ सौ नब्बे इक्विटी ऑफ शेयर इन सभी कैटेगरी को मिला के बात कर रहे हैं। जैसे इसकी ग्रे मार्केट प्रीमियम थोड़ी सी प्रेशर देखने को मिल रही है, इसके पीछे की वजह थोड़ी सी आपको और नंबर ऑफ टाइम्स इस IPO में अप्लीकेशन आनी चाहिए थी, इसके कारण से थोड़ी सी सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है। फिफ्टी फाइव रुपीज़ पर इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम ट्रेड कर रही है। वैसे अकॉर्डिंग टू सोर्स की बात करें तो यहाँ सेवेंटी रुपीज़ होगी जो इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम में कारोबार होते हुए देखने को मिल रहा था। मॉर्निंग में हम लोगों ने जो बात किया था नाइन्टी रुपीज़ के ग्रे मार्केट प्रीमियम सेवेंटी रुपीज़ पर आते हुए देखने को मिल चुके हैं। थर्टी परसेंट की अभी भी लिस्टिंग इन मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी है, लगभग चार हज़ार दो सौ की प्रॉफिट यहाँ पर बनती हुई देखने को मिल सकती है। ओवरऑल ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग बात करें तो जिस तरीके की क्राइटेरिया होती है मेरी खुद की स्ट्रेटजी के माध्यम से देखा जाए, मैं अप्लाई करने की जो प्लानिंग करता हूँ या अप्लाई करता हूँ उसमें ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा की एप्लीकेशन ग्रे मार्केट प्रीमियम के लिए होनी चाहिए। साथ ही साथ यदि पहले दिन ओवर सब्सक्राइब हो जाती है कोई भी IPO तो उस IPO को कंसीडर की जाती है अप्लाई करने के लिए। तो इस तरीके की मेरी स्ट्रेटजी है, आपकी क्या खुद की स्ट्रेटजी है कमेंट्स करके जरूर बता सकते हैं, ताकि ओवरऑल कितने लॉट अप्लाई करने वाले हैं वो कमेंट सेक्शन में शेयर करते हैं। तो एक जो फैमिली मेम्बर्स जुड़े हुए जो नए जुड़ रहे हैं उनको भी एक ओवरव्यू मिल पाएगा और आने वाले समय में या इस IPO में कुछ उनको ओवरव्यू मिलने के बाद अप्लाई करने की प्लानिंग कर सकते हैं। सो आपका क्या विचार है इस IPO के रिलेटेड, क्या इस IPO में आपने अप्लाई किया है नहीं, कमेंट्स करके जरूर बता सकते हैं। सो आई होप आपके लिए सारे इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। वीडियो को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी के धन्यवाद। मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।